यूटूब अकाउंट वेरिफिकेशन कैसे करें अगर आपका यूटूब अकाउंट वेरिफाई नहीं होगा तो आप थमनिल नहीं लगा सकते और 15 मिनट से ज्यादा की वीडियो नहीं डाल सकते तो अब आप YouTube account verification करेंगे केसे जिसमें आपको अपना mobile number add करना होता है तो सबसे पहले आपको तो अपना Chrome browser open करना है YouTube account verification के लिए और यहाँ पर आपको simply YouTube लिखना है YouTube.com लिखना है Chrome browser पर अब आपको इसे desktop site पर डाल देना है यहाँ पर देखो दीख रहा है इस पर आपको click कर देना है इस पर यह अब desktop site हो गया आप अब आपको यहाँ अब आपको यहाँ पर यह जो left टॉप पर तीन लाइन दीख रही है उस पर click करना है यहाँ पर आपको सबसे नीचे setting ढूलना है setting यहाँ पर आपको setting पर click कर देना है यहाँ पर आपको channel and status features दिख रहा होगा channel status and features इस पर click करना है यहाँ पर आप देख सकते हो features that require phone verification videos over 15 minutes custom thumbnails live stream तो यहाँ पर आपको पहले अपना YouTube verification देना होगा phone verification देना होगा यह देने पर ही आप 15 minutes से लंबी video upload कर सकते हो thumbnails लगा सकते हो और live stream कर सकते हो यहाँ पर eligible लिखा है इस पर आपको click कर देना है यहाँ पर और यहाँ पर लिखा है videos longer than 15 minutes custom thumbnails live stream appeal content ID claims यहाँ पर आपको verify phone number पर click करना है यहाँ पर आपको chrome select कर लेना है यहाँ पर text me the verification code पर आपको click कर देना है और यहाँ पर आपकी country इंडिया select कर लेनी है जो भी country हो वो select कर देना है और यहाँ पर आपको अपना mobile number डाल देना है अब आपको get code पर click कर देना है enter your six digit verification code यहाँ पर आपको एक OTP आएगा इसे copy कर लेना है और यहाँ पर paste करके submit पर click कर देना है phone verification step 2 phone number verify हो चुका है और आपका YouTube का phone verification complete हो गया है अब 15 मिनिट से लंबी वीडियो आप post कर सकते हो लाइब स्ट्रीम कर सकते हो और आपके वीडियो पर thumbs भी लगा सकते हो वीडियो अच्छी लगे तो लाइब एक लाइक एं सब्सक्राइब करना ना भूले है